Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। इनफैक्ट इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो हमारा प्यारा सा चैप्टर है Freedom. तो अब हम वही पढ़ने वाले हैं कि आखिर Freedom है क्या, what is freedom. इस टॉपिक को हम इस वीडियो लेक्चर में कवर करने वाले हैं। बिलीव मी, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और फ्लो में बने रहोगे ना, जैसे जैसे बताते जाऊंगा वैसे वैसे समझते चलना, एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा ये टॉपिक। अभी तक हमने क्या पढ़ा इस चैप्टर में, तो एक इंट्रोडक्टरी वीडियो में मैंने आपको वैसे तो थीम डेफिनेशन समझाई किस चीज की, Freedom की। अब उसी डेफिनेशन को हम पोस्टमार्टम करने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है। पूरा उसको देखेंगे हर डायमेंशन से कि क्या Freedom है आखिर। और इसके बाद में जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में जो बताया कि दो एग्जाम्पल्स बताए, नेल्सन मंडेला का एग्जाम्पल बताया और आंग सान सू की का, कि ये जो आइडिया है ना, ये जो भाव है Freedom का, आजादी का, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि बड़ी-बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज ने अपनी Freedom दांव पे लगा दी क्योंकि वो अपने लोगों के लिए इस आइडिया को अपहेल्ड करके रखना चाहते थे। They stood strong for freedom. तो उसी चीज को अब आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। Freedom क्या है, what is freedom, इस चीज को हम इस वीडियो लेक्चर में समझने वाले हैं। Let us try to understand it in Baahubali style. Baahubali style में कैसे है, तो ये वाला सीन दिया ना आपको, ये अजीब सी भाषा बोलने वाले जो, ये जो टीम थी ये जब जीतने वाली थी, ठीक है, ये लोग कमजोर हो जाते हैं, तो जो बाहुबली रहता है वो बोलता है कि क्या है मृत्यु, ठीक है। तो मैं उसी तरह से आपसे पूछता हूं, क्या है आजादी, क्या है Freedom. Freedom आप लोगों के लिए क्या मायने रखती है, बताओ, सोचो दो मिनट के लिए, ठीक है। क्या है Freedom, Freedom क्या है? तो जैसे आप अभी देखोगे, आपने पिछले वीडियोस में पढ़ा है कि Freedom में आप बोलते हो कि it is overcoming the fear, ठीक है, आप आपके डर से ऊपर आ जाओ, आपको आजादी मिल जाएगी, ठीक है, वो एक डायमेंशन है। लेकिन अब पॉलिटिकल थ्योरी में जब सिस्टमेटिकली पढ़ते चलते हैं हम चीजों को, तो हम सिस्टमेटिकली वैसे ही डेफिनेशन भी निकालते हैं। What is freedom, ठीक है, तो freedom is absence of constraints, absence of constraints. आजादी क्या, अब आजाद कब होंगे? जब आपके ऊपर कोई बंदिशें नहीं होगी, ठीक है। सिंपल सा ए प्लस बी वाला कंसेप्ट है यहाँ पे। तो क्या कि आजादी कब मिलेगी? जब बंदिशें नहीं होगी। तो आजादी क्या है? जहां बंदिशें ना हो, जहां कॉन्स्ट्रेंट्स ना हो। What is freedom? तो freedom is absence of constraints. आया समझ में? ठीक है, नहीं आया चलो और सिंप्लीफाई करते हैं। देखो कॉन्स्ट्रेंट्स जो है मतलब आपके ऊपर किसी प्रकार से रोक लगाना, ठीक। आप गाड़ी लेके जा रहे हो, आपको रोक लगा दिए तो अब आप आगे गाड़ी नहीं बढ़ पाएगी ना आपकी, मतलब आपके पास अब आजादी नहीं है कि आगे निकल पाओ आप, अब रुक गए हो आप, ठीक है। अब आप आजाद नहीं हो क्योंकि ऊपर आपके ऊपर एक बंदिश लगा दी गई है, ठीक है। तो उस सेंस में क्या होता है, आजादी क्या होती है? आजादी आपकी सारी बंदिशों से आपको मुक्ति मिल जाना। What is freedom? Freedom is absence of constraints. और क्यों कॉन्स्ट्रेंट्स नहीं होना चाहिए, क्यों बंदिशें नहीं होना चाहिए? देखो तो उसके पीछे का कारण, individual could be considered free If he she is not subject to external controls और coercions and is able to make independent decisions and act in an autonomous way. Individual को आप फ्री कब कंसिडर करोगे पता है? जब उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रेंट्स ना हो, कोई एक्सटर्नल कंट्रोल्स ना हो। अगर एक्सटर्नल कंट्रोल्स लगा दिए जाएँगे तो वो इंडिविजुअल क्या है, इंडिविजुअल अपने आप को पूरी तरह से अपने डिसीजंस को, अपने आप को इंडिपेंडेंटली एंजॉय नहीं कर पाएगा, वो इंडिपेंडेंटली अपने डिसीजंस नहीं ले पाएगा, ठीक है, और वो ऑटोनॉमस वे में अपने काम नहीं कर पाएगा। ऑटोनॉमस वे में मतलब क्या है कि बिना आ, फिर वो जैसे अगर मान लो कि उसके ऊपर कॉन्स्टेंट है तो वो हमेशा उस डर से डरा हुआ रहेगा, उस बंदिशों से डरा हुआ रहेगा, वो इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसीलिए absence of constraint is a basic necessity when we talk about freedom. तो what is freedom? तो freedom is absence of constraint. क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर किसी प्रकार का एक्सटर्नल कंट्रोल रहेगा तब इंडिविजुअल क्या है, इंडिपेंडेंटली डिसीजन ही नहीं ले पाएगा, वो इंडिपेंडेंटली काम ही नहीं कर पाएगा, तो वो इंडिविजुअल अपने हिसाब से चीजें कर पाए। आगे मैंने आपको क्या बताया था इंट्रोडक्शन में, Freedom क्या है एक तरह से कि people should be in a position to live their life by themselves, ठीक है, वो अपने हिसाब से जीवन जी सके। तो जब उनके ऊपर बंदिशें नहीं होगी, जब एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स होंगे, तभी तो वो अपने हिसाब से जीवन जी पाएँगे। आया ना समझ में? तो ये डेफिनेशन सूट करती है Freedom की डेफिनेशन पे, ठीक है। मतलब ये जो एक्सप्लेनेशन है ये Freedom की डेफिनेशन को सूट करता है कि नहीं करता है? अब मनी मन में आप जवाब दोगे हाँ सर करता है, ठीक है। चलो, तो लेकिन इतना ही नहीं है, ठीक, ये एक डायमेंशन है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था Freedom के, अब Freedom छोड़ो, आप जितने भी आगे चैप्टर्स पढ़ोगे हर चैप्टर को आपको मल्टीपल डायमेंशन से देखना है। तो अब जब मल्टीपल डायमेंशन से देखोगे तो ये एक डायमेंशन है, दूसरा डायमेंशन क्या है देखो, तो ये तो सही है, freedom means absence of constraints, plus plus क्या आ गया, plus the ability to express themselves and develop their potentials, ठीक है। शब्द को समझो, डेवलप देयर पोटेंशियल्स। मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं। आप बोलोगे absence of constraints means freedom, आपको कोई रोक टोक नहीं होना चाहिए, आपके ऊपर कोई बंदिश नहीं होना चाहिए। आप ड्रग्स लेने लगे बहुत ज्यादा, ठीक है, आप बहुत ज्यादा ये सारी चीजें आगे और पढ़ोगे, मैं आपको भी डेफिनेशन में वैसे थोड़ा थोड़ा बेसिक इंट्रोडक्शन देते चल रहा हूं। आप बहुत ज्यादा ड्रग्स लेने लगे तो अब क्या हो रहा है कि आप बोलोगे मैं मेरी Freedom को एंजॉय कर रहा हूं, there should, there should not be any constraints on me, कोई रोकेगा नहीं मुझे ड्रग्स लेने से। लेकिन आप क्या सही मायने में अपने आप को डेवलप कर रहे हो उस चीज से? वैसी आजादी किस काम की जिस आजादी से आप अपने आप को खत्म कर रहे हो, ठीक है, आप अपने आप को डिस्ट्रॉय कर रहे हो। तो इसीलिए over the period of time आजादी की डेफिनेशन, जो Freedom की जो डेफिनेशन है ना आपकी, ठीक है, उसमें एक पॉइंट क्या ऐड होता है, स्वतंत्रता की जो डेफिनेशन है आपकी उसमें क्या पॉइंट ऐड होता है, दूसरा डायमेंशन जो है वो freedom means the ability to express themselves. आप अपने आप को क्या करो, एक्सप्रेस करो, ठीक है, सही मायने में, and develop your own potentials, develop their own potentials, ठीक है। तो individual should be Individuals should be in a position और we can say that individuals should be in a position to express themselves plus develop their potentials, वो अपने आप को विकसित कर पाए, ये Freedom की सही डेफिनेशन होगी, ठीक है। तो आप जरा दोनों को मिला दो और आंसर लिख के आओ और पूरे नंबर लिख के आओ, ठीक है। Freedom क्या होती है, तो freedom means absence of constraints and along with that there should, uh, they should be in a position in which they have the ability to express themselves and develop their potential. तो ये सही मायने में किसकी डेफिनेशन होती है, ये सही मायने में Freedom की डेफिनेशन होती है, ठीक है। तो देयरफॉर Freedom और free society, what what can we say about freedom और फ्री सोसाइटी? एक Freedom या फिर फ्री सोसाइटी क्या होती है, तो it is a society which enables all its member to develop their potential. जरूरी यह है कि आप आजादी इस तरीके से दो कि सब आगे बढ़े, अपने आप को डिस्ट्रॉय ना करें उस आजादी का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। तो society which enables all its members to develop their potential with the minimum of social constraints, ठीक है। तो with the minimum of social constraints मतलब समाज उनके ऊपर क्या करे, किसी प्रकार के बंदिशें ना लगाए, उनके ऊपर कोई कॉन्स्ट्रेंट्स उन्हें रोका ना जाए। अब शब्द पे जरा गौर करो, with the minimum of social constraints. हमने तो एब्सेंस ऑफ सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स की बात करी थी, ठीक है। आप तो बोल रहे थे डेफिनेशन में एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट होना चाहिए, मतलब रोक टोक होना ही नहीं चाहिए, ठीक। लेकिन यहां पे क्या लिख दिया, मिनिमम ऑफ सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स, मतलब कॉन्स्ट्रेंट्स तो होंगे, ठीक है, मतलब बंदिशें तो होंगी लेकिन मिनिमम होगी। अब वो मिनिमम क्या है, क्यों जरूरत है, वो सारी चीजें समझते चलो, ठीक है। क्लियर हुआ ना? तो डेफिनेशन में ये चीज ध्यान रखना, एक Freedom की सही डेफिनेशन या, या फिर एक कह सकते हैं एक फ्री सोसाइटी क्या होगी, जहां पे आप आपके इंडिविजुअल्स को, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके इंडिविजुअल्स उस पोजीशन में रहना चाहिए, उनके पास वो एबिलिटी होना चाहिए कि वो अपने आप को फ्रीली एक्सप्रेस कर सकें, एक्सप्रेस करने के साथ साथ में वो क्या कर सके, अपने आप को डेवलप करें, ठीक है, ठीक है, डेवलप करें in in the presence of minimum social constraints. अब ये सोशल कॉन्स्ट्रेंट वाली क्या क्या एंगल है डेफिनेशन में, ये वाला एंगल समझते हैं हम। देखो तो ये एंगल इस तरह से है कि Freedom कम्स विथ कॉन्स्ट्रेंट्स, ठीक है, सोशल कॉन्स्ट्रेंट मतलब सामाजिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए, अगर सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो अब क्योंकि सोसाइटी में क्या है, देखो सोसाइटी में इंडिविजुअल्स हैं, ठीक, जैसे अगर आप देखोगे ये सोसाइटी है, सोसाइटी किससे मिलके बनी है, आप, मैं, ठीक है, ये हम सब मिलके क्या करते हैं, सोसाइटी को बनाते हैं, ठीक है, हम सभी लोग रहते हैं तभी तो समाज बनता है ना एक। तो उस सेंस में क्या है कि अब आप आपकी आजादी इंजॉय करोगे, ठीक है, बहुत बढ़िया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप दूसरे की आजादी को क्या कर दो, दूसरे की मतलब दूसरे का जो स्फीयर है, दूस, दूसरे की जो आ, कह सकते हैं एरिया है Freedom का, ठीक है, उसके ऊपर एनक्रोच करो, ठीक। तो उस सेंस में क्या है, ऐसा सोचा गया कि आप Freedom में आपके ऊपर कोई कॉन्स्टेंट नहीं होंगे, ठीक है, आप अपने आप को डेवलप करो, आप अपने आप को एक्सप्रेस कर पाओ, वो सारी कंडीशंस आपके लिए प्रोवाइड की जानी चाहिए, लेकिन आप दूसरों की कंडीशंस को ना बिगाड़ो, इसके लिए आपको कॉन्स्ट्रेंट्स भी डालना पड़ेंगे, आपके ऊपर सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स भी डालना पड़ेंगे, ठीक है। तो अब सवाल ये आता है कांस्टेंट की अगर हम बात करते हैं, जैसे मैंने लिख दिया Freedom कम्स विद कॉन्स्ट्रेंट्स, आजादी बंदिशों के साथ आती है, ठीक है, with great power comes great responsibility. तो वहां पे वही चीज बताई गई कि आप आपके, अ, Freedom को एंजॉय करोगे तो आपको रिस्पॉन्सिबली उस चीज को एंजॉय करना होगा, ठीक है। तो उसी चीज को अब हमने बोल दिया लेकिन सब मानते कहाँ हैं, तो फिर रूल्स रेगुलेशन कॉन्स्टेंट्स बनाए जाते हैं, ठीक। सवाल ये आता है question in which constraints are justify, uh, constraints are justified and which are not, ठीक है। सवाल ये आता है which constraints are, question is which constraints are justified and which are not, कौन से बंदिशें सही है कौन सी गलत है, ठीक। अब जैसे मान लो क्या है, देखो कॉमन है एकदम, क्या है ग्राउंड लेवल पे आप चीजों को समझते चलोगे आपको चीजें क्लियर होते चली जाएगी। आप रात में, ठीक है, दो बजे अपने छत पे क्या कर रहे हो, डीजे बजा रहे हो जोर जोर से, तो उसमें क्या हो रहा है, अब उसमें तो आपके ऊपर बंदिश लगाना पड़ेगी, क्यों? क्योंकि जैसे आप आपकी आजादी एंजॉय करो, दूसरे सोने की भी आजादी ना उनको, ठीक है। तो वहां पे क्या है, वहां पे एंगल ऐसा है कि आप दूसरों की Freedom दूसरों के एरिया में एंक्रोच कर रहे हो। लेकिन अगर आप रेड कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, आप ग्रीन कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, आप पिंक कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, आप व्हाइट कलर का कपड़ा पहन के जाना चाह रहे हो, ठीक है, कपड़े पहन के जाना, लेकिन तो अब क्या होगा, तो उस पर आप कोई कांस्टेंट नहीं लगाएगा ना, क्यों? क्योंकि आपके किसी भी कलर के कपड़े पहनने से किसी दूसरे के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ रहा होगा, क्या इंपैक्ट पड़ेगा, जलन अलग होगी उसको, वो बात अलग है अगर आप सुंदर लोगों उस कपड़े में तो, ठीक है। तो इस सेंस में क्या है कि जो कॉन्स्टेंट्स की बात की जा रही है ना, कॉन्स्टेंट्स भी क्या होते हैं ये भी हमें देखना होगा। Question is which constraints are justified and which are not, ठीक है। जैसे आपने छोटी क्लासेस में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन सुना होगा शब्द, तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में मतलब बात वही आ गई है कि किस तरह का रिस्ट्रिक्शन आपके ऊपर लगाया जाना चाहिए, वो रीजनेबल होना चाहिए। रात में दो बजे गाना बजाओगे तो वो रीजनेबली जस्टिफाइड है कि कांस्टेंट लगाया जाए आपके ऊपर, आपको रात में दो बजे गाना नहीं बजाने दिया जाए, ठीक है, क्योंकि दूसरे लोग सो रहे हैं। अब आप पिंक कलर पहन रहे हो या फिर व्हाइट कलर पहन रहे हो या फिर डार्क ब्लू पहन रहे हो या फिर डार्क ब्राउन पहन रहे हो, जो भी पहनना है, ठीक है, तो उस कोई रीजन, रीजन नहीं है ना कि आपको वो कलर का कपड़ा पहनने से क्यों रोका जाए, ठीक है, वो चीज रहती है। तो which are acceptable and which should not, which should be removed. तो अब कॉन्स्टेंट्स की वही बात आती है कि कॉन्स्टेंट्स कौन से एक्सेप्टेबल होंगे, कौन से रिमूव किया जाने चाहिए। तो उस चीज को अगर समझना है, ये जो दो सवाल है कि कौन से कॉन्स्टेंट सही है कौन से कॉन्स्टेंट नहीं सही नहीं है, तो उस चीज को समझने के लिए हमें क्या करना होगा, to understand this we must look at the relationship between individuals and society. इस चीज को समझना है तो हमें इंडिविजुअल और सोसाइटी के बीच का रिलेशन समझना होगा। इंडिविजुअल और सोसाइटी के बीच का रिलेशनशिप कैसे समझ-, समझना होगा, ठीक है, आप बोलोगे सर आप ही समझाओ ना, ठीक है, मेरा ही काम है, मैं समझाता हूं। देखो क्या होता है, मैंने आपको जो अभी एक्सप्लेनेशन वैसे तो दे चुका हूं कि आप सोसाइटी में जब रहते हो तो आप इंडिविजुअल्स जो है वो सोसाइटी बनाते हैं, तो आप अपनी Freedom एंजॉय करोगे, लेकिन आपके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है कि आप क्या करोगे कि ड्यू कंसिडरेशन दोगे दूसरे लोगों की भी Freedom को। तो अब जो भी कांस्टेंट होंगे या कांस्टेंट नहीं होंगे, ठीक है, कौन से जस्टिफाइड है कौन से जस्टिफाइड नहीं है, वो इस चीज पे डिपेंड करेंगे कि आप जो है, ठीक है, what society permits to the individual, क्योंकि सोसाइटी में रहना है ना, एक समाज में रहना है। देखो आप एक्सट्रीम लेवल पे Freedom की बात नहीं कर सकते हो, क्यों? क्योंकि आप जब एक्सट्रीम लेवल पे Freedom की बात करोगे, जैसे क्या होता है, अब एक एग्जांपल बहुत अच्छा ये लिया जाता है इस थ्योरी को एक्सप्लेन करते समय, क्या क्या आप बोलोगे भैया मैं क्या करूंगा, मैं शराब पीऊंगा, ठीक है, मेरी गाड़ी मुझे चलाना है, तो आप लोग क्यों डर रहे हो, ठीक है। तो अब क्या होता है कि यहाँ पे आप शराब पियो, आपके पैसे, आपकी गाड़ी, लेकिन रोड पे हम चल रहे हैं, हमारी अपनी जान है ना, हमें उड़ा दोगे तो फिर क्या हो जाएगा। तो उस सेंस में यह कहा जाता है क्या कि आपके ऊपर जो कांस्टेंट लगाए जाएँगे वो आपके रिलेशन सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से देख के लगाए जाएँगे, ठीक है। वैसे ही अभी लॉकडाउन वाले पीरियड में लोग बोलते हैं कि आपने आपका मास्क पहना है, ठीक है, आ, तो सुरक्षित हो आप, निश्चिंत रहो, मेरी क्यों चिंता कर रहे हो, ठीक है। तो वहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया जाता है कि जैसे आप तो सही रास्ते पे चल रहे थे, लेकिन अगर कोई शराब पी के गाड़ी चला रहा है तो फिर आपको भी डरना पड़ेगा ना, वही कहानी यहाँ पे भी रहती है, ठीक है। तो इसमें जो कॉन्स्ट्रेंट्स की बात की जाती है तो it depends on what society permits to the individual. Clear हुआ? So if we by, if, if we go by the definition, तो अब देखो मैंने आपको सारे डायमेंशन दिखा दिए कि क्या होना चाहिए, मिनिमम कॉन्स्ट्रेंस होना चाहिए, मिनिमम सोशल कॉन्स्ट्रेंस होना चाहिए, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये क्या है कि आपको एबिलिटी दी जाना चाहिए कि आप अपने आप को डेवलप कर सको, वो Freedom की सही डेफिनेशन होगी, ठीक। So if we go by the definition, freedom means the absence of constraints, ठीक है। तो एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंस में क्या है कि कॉन्स्ट्रेंस जो है वो रिड्यूस करना है आपको, जबरन बंदिशें नहीं लगाना है, ठीक है। इसको आप जैसे अब क्या मैंने क्या कह दिया कि Freedom जो है तो Freedom पे मिनिमम कॉन्स्ट्रेंस तो होंगे ही होंगे, तो इसको आप नेगेटिवली देख सकते हो ऐसा कि Freedom का, Freedom को क्या कह रहे हैं आप कि रोक लगाना ही आजादी देना है, ठीक है, कम रोक लगाना आजादी देना एक तरह से, ठीक। तो अब आप यहाँ पे क्या बोलोगे कि ये तो सर नेगेटिव डेफिनेशन टाइप से हो गई थोड़ी सी, कॉन्स्टेंट्स, कॉन्स्टेंस की बात कर रहे हैं। तो एब्सेंस ऑफ कॉन्स्टेंस में आपको इस चीज को ध्यान रखना है कि you are required to reduce और मिनिमाइज सोशल कॉन्स्टेंस, ठीक है, that limits our ability to make choices free. जैसे मैंने आपको बताया ना कि आपका कौन से कलर का कपड़ा पहनना है उस चीज पे कॉन्स्टेंट नहीं लगाया जा सकता, क्यों? क्योंकि वो आपकी चॉइस है, वो आपसे जुड़ी हुई है, उससे दूसरे को कोई हार्म नहीं हो रहा है, ठीक। तो इस सेंस में हमें ऐसे कॉन्स्टेंट्स को कम करना है कि बिना सर पैर के तर्क दिए, ठीक है, आप कोई भी बंदिशें लगा दो तो वो आपको हटाना है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्टेंस का मतलब क्या होता है कि आप रिड्यूस करोगे, मिनिमाइज करोगे जो सोसाइटल कॉन्स्टेंट्स है, क्यों? क्योंकि उन्हें जब रिड्यूस करोगे तभी आप फ्रीली अपनी चॉइस को चूज कर पाओगे, ठीक है, आप जो चाह रहे हो आप वो कर पाओगे। अब इसको थोड़ा सा और पॉजिटिव साइड में देखें तो क्या है कि Freedom का मतलब यह भी होता है कि आपको छोड़ दिया जाए, ठीक है, कि आप अपने आ, मतलब आपका जो ओपिनियन है, आपकी जो चॉइस है उसे चूज कर लो, ठीक है। साथ ही साथ में आपको एक कंडीशन दी जाए, ठीक है, आपके लिए provisions for condition for development, ठीक है, कि आप अपने आप को डेवलप कर सको, ऐसी कंडीशन आपके लिए डेवलप की जाए। क्लियर कि इंडिविजुअल्स जो हैं, इंडिविजुअल्स सबसे पहली तो चीज ये होगी उनके पास, उनके ऊपर कोई रोकथाम नहीं होगी जबरन की, ठीक है, हमें मिनिमाइज करना है। और साथ ही साथ क्या होगी डेफिनेशन में हमने जो दूसरा डायमेंशन, दूसरा एंगल देखा कि you are free, you are in a position to express yourself and to develop yourself, ठीक। तो अब आप अपने आप को डेवलप कब कर पाओगे? आप अपने आप को डेवलप तब कर पाओगे जब आपके लिए वो कंडीशन बन पाएगी। एक और एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे, ठीक है।
कि किसी भी बच्चे को बाल मतलब जो चाइल्ड लेबर होते हैं, चाइल्ड लेबर नहीं बनाया जाएगा। समझना, एग्जांपल समझोगे, डेफिनेशन का पूरा अच्छा एकदम रस समझ में आ जाएगा। किसी भी बच्चे को चाइल्ड लेबर नहीं बनाया जाएगा, ठीक है। तो अब चाइल्ड लेबर बना दिया जाता था बच्चों को, ठीक है, उन्हें बाल मजदूरी करवाई जाती थी, स्कूल जाने का टाइम था, बाल मजदूरी करवाई जाती थी। तो वो क्या है, वो एक तरह से उनकी Freedom के ऊपर कॉन्स्टेंट था, तो वो कॉन्स्टेंट हटा दो। क्यों? क्योंकि वो कॉन्स्टेंट हटाओगे तभी तो बच्चा अपने, मतलब वो बच्चा पढ़ना चाहता था लेकिन उसको बाल मजदूर बना दिया, तो वो कॉन्स्टेंट हटाओगे तभी तो वो पढ़ेगा ना। Then only he will be in a position और she will be in a position to go to the school. तो आपने वो कांस्टेंट हटा दिया। साथ ही साथ में अब आपने उसको बाल मजदूरी तो आपने बंद कर दी, वो कांस्टेंट हटा दिया आपने कि उसको बाल मजदूरी करवाया जा रहा था, लेकिन अब उसको स्कूल पहुंचाना भी तो जरूरी है, तभी तो वो जो चाहता था वो कर पाएगा, ठीक है। बच्चा है ना, ऐसा थोड़ी ना कि वो खुद पैसे कमा लेगा, सारी चीजें कर लेगा। तो गवर्नमेंट की फिर वहां पर रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि गवर्नमेंट को प्रोविजंस लाना पड़ेंगे जिसके चलते वो उसका डेवलपमेंट करवा पाए, तो तभी गवर्नमेंट गवर्नमेंट स्कूल्स बनाएगी, फ्री में बच्चों को एडमिशन देगी। कनेक्ट कर पाए ना? तो कॉन्स्ट्रेंट्स भी हटाना है। Freedom का मतलब ये होता है कि एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स रहे, रिड्यूस करो, मिनिमाइज करो सोशल कॉन्स्ट्रेंट्स को, ताकि इंडिविजुअल जो है वो चूज कर सके। और दूसरी चीजें क्या है, आपको कंडीशन डेवलप करना होगी, पॉजिटिव साइड देखना होगा Freedom का, ताकि इंडिविजुअल्स जो हैं वो प्रेरित हो कि वो अपने आप को डेवलप करें, वो उस पोजीशन में आए कि वो अपने आप को डेवलप कर लें, सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव डायमेंशन इसका क्या रहा कि availability of wide range of areas in which individuals, group, community और nation will be able to cater their own destiny, ठीक है, be what they wish to be, ठीक है, वो जो चाहते हैं वो कर पाए, उस चीज के लिए कंडीशन डेवलप करना, तब Freedom की डेफिनेशन कंप्लीट होती है। स्नैप रिकैप करते हैं, ठीक है। तो freedom means absence of constraints according to which government should reduce और minimize social constraints that limit our ability to make our choice freely, and along with that there should be the provisions for condition for development, ठीक है, and this shows the positive dimension of freedom, uh, according to which government should provide the uh, wide range of areas in which individuals, groups, communities or nations uh, will be able to cater their own destiny and uh, do and be what they wish to be, ठीक है, वो जो चाहते हैं वो कर पाए। तो ये सारे जो पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं, इनसे आप एक अच्छा आंसर बना सकते हैं what is freedom का। क्लियर हुआ? आशा करता हूं इतने सारे एग्जाम्पल्स, इतनी सारी थ्योरी से आपको ये समझ में आ गया कि Freedom आखिर है क्या चीज, ठीक है। मैंने आपको मल्टीपल डायमेंशन दिखा दिए, चैप्टर में आगे इन्हीं सारी चीजों को और डिटेल में पढ़ने वाले हो आप, फाइन। तो और Freedom के अच्छा इंपॉर्टेंस क्या है, दो मिनट के लिए अगर हम रुक के सोचें कि Freedom चाहिए क्यों, ठीक है, ये जो पूरी डेफिनेशन पढ़ी तो इससे आपको क्या फायदा होने वाला है। Freedom is considered valuable because it allows us to make choices and exercise our judgments. अब इंडिविजुअल लेवल पे हमारी सबकी एक सोच होती है, हमारी एक सबकी क्या होती है, एक मतलब थिंकिंग होती है, जिस जो हमें लगता है कि यार ये सही होगा, ये गलत होगा, ठीक है। तो अगर वो कॉन्स्टेंट्स से फ्री है, मतलब ऐसी अगर आपकी सोच ऐसी है कि बम फोड़ूंगा, टेररिस्ट बनूंगा, तो उस पर तो कॉन्स्टेंट लगेंगे ही लगेंगे ना। तो उस सेंस में क्या है कि अगर आपकी एक सोच होती है, आप एक जजमेंट सही ले पा रहे हैं, आप ये सोच रहे हैं कि अच्छी पढ़ाई करूंगा, अच्छा साइंटिस्ट बनूंगा, देश का नाम ऊपर करूंगा, ठीक है, तो क्या होगा, तो आप जब फ्री रहेंगे तभी तो वो कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको रोक दिया गया, बोल दिया साइंस नहीं लोगे, ठीक है, कॉन्स्टेंट लगा दिया, तो क्या हो रहा है, तो आपकी Freedom वहां पे खत्म हो रही है, आप अपने जजमेंट्स नहीं ले पा रहे हो, आप अपना पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन नहीं दे पाओगे, ठीक। तो इट परमिट्स, Freedom होगी तो क्या होगा, it permits the exercise of individuals power of reason and judgement. Individuals power of reason and judgement क्या है कि इंडिविजुअल के पास में पावर होती है कि वो अपना तर्क दे सके। आप कुछ कर रहे हो तो क्या सोच के कर रहे हो, मैं पढ़ा रहा हूं तो क्या सोच के पढ़ा रहा हूं, उसके पीछे अपना एक रीजन है मेरे पास, ठीक है। तो अपने उस रीजन, अपने उस जजमेंट के साथ में मैं कुछ अच्छा कंट्रीब्यूट कर पाऊंगा, आगे समझ में। तो Freedom होगी तभी तो हम कर पाएंगे ना। तो उस सेंस में ये इंपॉर्टेंस है Freedom की कि Freedom होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो इंडिविजुअल जजमेंट, इंडिविजुअल, अ, कह सकते हैं इंडिविजुअल पावर को शो करता है, ठीक है, इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन को शो करता है। क्लियर हुआ? So this was all about what is freedom. What is freedom में हमने बहुत सारे डायमेंशंस देखे कि Freedom की डेफिनेशन क्या है। Freedom की डेफिनेशन में आप दो चीजें ध्यान रखेंगे, एब्सेंस ऑफ कॉन्स्ट्रेंट्स, ताकि हम अपनी चॉइसेस ले सकें, और दूसरा क्या है, we, we must, uh, be in a position where we can, uh, where we can express our self freely और develop our potentials to, to the fullest, ठीक है। ये पॉजिटिव डायमेंशन हो गया। So this was all about freedom. I hope you enjoyed it. आपको एक डेफिनेशन क्रिस्टल कट समझ में आ गई है, ठीक है, क्रिस्टल क्लियर हो गई है कि हाँ ये डेफिनेशन हमारी Freedom की बनना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे एक बॉक्स में आपको कंटेंट दिया है स्वराज का। स्वराज क्या है उस चीज को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो स्वराज के बारे में हम पढ़ेंगे, जानेंगे, मजेदार चीज है वो भी, ठीक है, इंडिजीनियस कंसेप्ट है हमारा अपना। क्लियर है? अब एक इंपॉर्टेंट चीज सुनते जाओ, क्या कि Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.